हाई अब्रीवन स्वागत आपका माईलो फैमिली चैनल में पेरियद्स मिस होने से पहले कि ये जाने बाले होम प्रिग्नेंसी टेस्ट कितने सही होते हैं नहीं पता? नौट शॉर? डॉन्ट वरी आज के इस वीडियो में हम इसी विशय पर डीटेल में बात करेंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हैं मैं आपको फटा-फट से ये बता दू कि आप उन 10 लकी विनर्स में से हो सकते हैं जो हर फ्राइडे को 500 रुपीज का वाउचर जीते हैं आपको बस इस वीडियो को अंतक देखना है एक शब्द आपको इस वीडियो में दिखाई देगा उसे आपको कॉमेंट सेक्शन में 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 बेंचन करना है वाउचर रिडीम करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर जाके क्लिक करें माईलो आपको महाँ से डाउंडोड करें और फिर बेहद इंजॉय करें होम प्रेगनेंसी टेस्ट एक्साइटिंग होने के साथ साथ स्ट्रेसफूल भी हो सकता है क्योंकि आपके मन में ये आशंका होती है कि होम टेस्ट के रिजल्ट 100% accurate है या फिर नहीं तो आईए इस वीडियो में हम देखते हैं कि होम प्रेग्नेंसी टेस्ट कब और कैसे करना चाहिए और ये कितने accurate होते हैं What is pregnancy test? प्रेग्नेंसी टेस्ट के जरिये आप जान सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट है या नहीं अगर आपका टेस्ट पॉजिटिव है तो आप प्रेगनेंट है और अगर आपका रिजर्ट नेगिटिव है तो आप प्रेगनेंट नहीं है प्रेगनेंसी टेस्ट, HCG यानि Human Chorionic Ganodutropin हॉर्मोन को डिटेक्ट करते हैं जो कि किसी भी महिला के शरीर में केवल तब ही रिलीज होते हैं जब वो प्रेगनेंट होती है वेंड शुड आई टेक अ होम प्रेगनेंसी टेस्ट? होम प्रेगनेंसी टेस्ट की अक्यूरेसी होने की संभावना तब ही बढ़ जाती है जब आप ये टेस्ट मिस्ट पीरिट के पहले दिन के बाद करते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जैसे ही फर्टिलाइज एग यूरीन लाइनिंग से अटाच होता है जिसे इंप्लांटेशन कहते हैं प्लेसेंटा बनने की शुरुवात हो जाती है प्लेसेंटा फिर प्रेगनेंसी होर्मोन HCG बनाता है HCG बलड और यूरीन में पाया जाता है और ये होमोन सिर्फ प्रेगनेंसी के समय ही मौडी में मौझूद होता है होम प्रेगनेंसी टेस्ट चेक करता है अगर आपकी यूरीन में HCG मौझूद है या नहीं प्रेगनेंसी की शुरुवात में बलड और यूरीन में HCG की मातरा बहुत तेजी से बढ़ती है यहर दो से तीन दिनों में दुगना हो जाता है इसका मतलब है कि अगर आप पीरिज मिस होने के एक या दो दिन बाद टेस्ट करेंगे और अगर आप प्रेगनेंट हैं तो पूरी संभावना है कि टेस्ट HCG को डिटेक्ट कर लेगा और रिजल्ट पॉजिटिव आएगा होम प्रेगनेंसी टेस्ट की अक्यूरिसी ओविलेशन के समय पर निर्भर करती है एक महीने से दूसरे महीने में बदल सकता है एक फर्टिलाइज एक भी यूटरूस में डिफरेंट टाइम पर इंप्लांट हो सकता है इस वज़ह से HCG के बनने की और इसके टेस्ट में डिटेक्ट होने की टाइमिंग बदल सकते हैं Irregular Menstrual Cycle भी Home Pregnancy Test के रिजल्ट को प्रभावित कर सकते हैं ऐसे में ये पता लगाना मुश्किल हो जाता है कि पीरियद को किस दिन से शुरुवात होना चाहिए What time should I take a Home Pregnancy Test? Generally, टेस्ट लेने का सही समय आपके सुभा के सबसे पहले यूरीन के वक्त होता है पर कुछ टेस्ट इतने सेंसिटिव होते हैं कि वो दिन के किसी भी समय पर यूरीन में ECG की मातरा डेटेक्ट कर सकते हैं आप दो प्रेगनेंसी टेस्ट भी ले सकते हैं ताकि आप सेम रिजल्ट कन्फर्म कर सकें How do I use a Home Pregnancy Test? ज्यादा तर Home Pregnancy Test में आप ये तीन तरीको का इस्तमाल कर सकते हैं पहला आप टेस्ट स्टिक का एंड अपने यूरीन स्टीम में डाल सकते हैं टेस्ट को यूरीन के कंटेनर में डिप कर सकते हैं यूरीन के कई सारे ड्रॉप्स टेस्ट पर रख सकते हैं कुछ minutes में ही result आ जाता है टेस्ट के instructions को अच्छे से पढ़ें ज्यादा तर tests में एक control indicator होता है जो अक्सर एक line या और कोई symbol होता है जो आपको result window में दिखाई देता है अगर आपको वो line या symbol दिखाई नहीं दे रहा है तो इसका मतलब है कि test काम नहीं कर रहा है ऐसे में आपको दोबारा test करना चाहिए कुछ home pregnancy tests और ज्यादा sensitive होते हैं ये test urine में HCG की कम मातरा को भी detect कर लेते हैं और positive results दिखाने योगे हैं अगर आप सही test नहीं चुन पा रहे हैं तो अपने pharmacist की सला ले test की expiration date हमेशा चेक करें अगर test expire हो चुके हैं तो उसके इस्तमाल ना करें What are the different types of pregnancy tests? Typically दो तरह के pregnancy tests होते हैं urine और blood test urine tests ज्यादा तर घर में किये जाते हैं हाला कि ये test आपके healthcare provider के पास भी किये जा सकते हैं और blood test तो healthcare providers ही करते हैं How accurate are home pregnancy tests? ज्यादा तर pregnancy tests 99% accurate होते हैं अगर आपका period हाल ही में miss हुआ है तो home pregnancy test का result अलग हो सकता है अगर आपका test result negative आता है पर आपको फिर भी मैसूस होता है कि आप शायद pregnant हैं तो आपके period miss होने में एक हफते के बाद फिर से test confirm कर सकते हैं या फिर आप अपने healthcare provider की सला लें तो अगर आप सही instructions के साथ test करें तो अकसर home pregnancy test का result accurate ही आता है अगर आपके मन में result को लेकर कोई सवाल है तो आप अपने doctor की सला जरूर लें तो हमने इस वीडियो में देखा कि कैसे आप घर पर आसानी से pregnancy test कर सकते हैं उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आई हो और अगर पसंद आई है तो जरूर कॉमेंट करिए और हमें अपने विचार बताईए आप अपने दोस्तों के साथ, अपने friends के साथ, family के साथ इस important information को जरूर शेर करें साथी साथ, subscribe करें हमारे subscribe button पे click करके bell icon जरूर दमाएं ताकि आपको time to time notification मिलती रहे Thank you so much for watching, have a nice day